Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की, उन प्रश्नों की बात करेंगे जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका, आप देखेंगे यहाँ पर थ्री इंटू थ्री का सिमेट्री दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन मार्क का मतलब क्या है, जब इस तरीके से कॉर्नर पर क्वेश्चन मार्क दिया जाता है तो या तो कॉर्नर की तरफ हम ऐसे प्रश्न को सॉल्व करेंगे या फिर कॉर्नर की तरफ हम ऐसे प्रश्न को सॉल्व करेंगे। ऐसे का मतलब है इस तरीके से, ठीक है, और ऐसे का मतलब है इस तरीके से, ठीक है। देखिए दोस्तों, जब हम प्रश्न को ऐसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर नौ कैसे आया, यहाँ पर चार कैसे आया, उसी तरीके से ये वाली संख्या आपको पता चल जाएगी। अब देखिए इस प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो ये प्रश्न सिर्फ दो सेकंड का है, दो सेकंड का प्रश्न है। लेकिन कब दो सेकंड का है? ये दो सेकंड का प्रश्न तब है अगर आपको स्क्वायर याद है, क्यूब याद है तो है, याद नहीं है तो फिर नहीं है। कैसे? अब देखिए कैसे। यहां पर क्या दे रखा है, टू एट्टी नाइन, क्या दे रखा है, to eighty nine, to eighty nine, यही तो है। टू एट नाइन का मतलब क्या है, टू एट्टी नाइन। और इस संख्या को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो किस संख्या का स्क्वायर होता है, अगर आपको पता है तो एक बार में पहचान लेंगे कि सत्रह का स्क्वायर है। भाई टू एट्टी नाइन दे रखा है, सत्रह का स्क्वायर है। अब जब स्क्वायर की फॉर्म में संख्या दे रखी है इस वाली रो में, तो दूसरी वाली रो में भी स्क्वायर की फॉर्म में होंगी। क्या दे रखा है, three two four, three two four, three two four का मतलब क्या है, तीन सौ चौबीस, और तीन सौ चौबीस कितने का स्क्वायर होता है, अट्ठारह का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए सत्रह का स्क्वायर, अट्ठारह का स्क्वायर, तो आगे किसका स्क्वायर आएगा, उन्नीस का स्क्वायर आएगा, ठीक है। अब उन्नीस का स्क्वायर होता कितना है ये आपको पता होना चाहिए। उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है, उन्नीस का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ, ये मुझे पता है कि तीन सौ इकसठ। अब तीन सौ इकसठ में थ्री दे रखा है, सिक्स दे रखा है, ये इकाई अंक ही तो नहीं दे रखा, एक, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, एक, ठीक है। सत्रह का स्क्वायर हो गया, अठारह का हो गया, उन्नीस का हो गया, तो यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, एक आ जाएगा, जो कि डी ऑप्शन में दे रखा है। डी ऑप्शन हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर। बात आ गई दोस्तों समझ में, कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसकी समझ में नहीं आया हो। मैंने पहले ही कहा था सिर्फ दो सेकेंड का क्वेश्चन है, तो इसके लिए आपको स्क्वायर और क्यूब याद होंगे तो तो दो सेकेंड का है, याद नहीं है तो फिर देखते रहेंगे क्या लॉजिक है क्या लॉजिक नहीं है। सभी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं रीजनिंग में, तो सभी चीज़ों के लिए करना क्या होगा, आपको प्रैक्टिस करनी होगी, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, आपको दो सर्कल दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, दो दो सर्कल दिखाई दे रहे हैं। अब दो सर्कल में मैं कहूँ कि मिसिंग नंबर तो कहीं पर भी नहीं दिखाई दे रहा, तो क्या लॉजिक हमें बनाना है। अब इस तरह के प्रश्न को देखकर ही स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है कि भाई जब मिसिंग नंबर ही नहीं दे रखा तो हमें क्या करना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। क्या करें, सभी संख्याओं को जोड़ें, इसको भी जोड़ें या फिर इसको भी जोड़ें, क्या करें ऐसा।
तो देखिए संख्याओं को ध्यान से देखने की ज़रूरत है बस, ठीक है। संख्याओं को आप ध्यान से देखेंगे तो संख्याओं को ध्यान से देखने पर क्या पता चलेगा, ये सही संख्या जितनी भी ये संख्या है किस संख्या से डिविजिबल है, ठीक है, किस संख्या से। अब मैं कहूँ देखिए आठ से सोलह भी कटेगा, ठीक है, सोलह कटेगा आठ से, आठ चौके बत्तीस भी कटेगा, आठ छिंग अड़तालीस कटेगा, आठ निम बहत्तर कटेगा, ग्यारह बारह में अट्ठासी भी कटेगा, लेकिन अट्ठावन दोस्तों नहीं कटेगा, अट्ठावन आपका नहीं कटेगा। आठ से ये सभी संख्याएं डिविजिबल हैं, लेकिन एक अट्ठावन ऐसा है जो आठ से नहीं डिवाइड हो रहा, ठीक है। किससे डिवाइड हो रहे हैं सभी संख्याएं? आठ से डिवाइड हो रही हैं। यहाँ पर सभी संख्या आठ से, यहाँ पर सभी संख्या किससे डिवाइड हो रही है? सात से। सात चौक के अट्ठाईस कटेगा, सात निम्मे का तिरसठ, सात पच्चे पैंतीस, सत्तू सत्तू उनचास, सात से कट जाएगा ग्यारह बार में सतहत्तर, लेकिन सात से से कटाऊंगा छियासी, सात से नहीं कटेगा। तो देखिए किस कौन सी संख्या है इसमें, इस सर्कल में अट्ठावन नहीं कट रहा था, इस सर्कल में छियासी नहीं कट रहा, इस सर्कल में संख्याएं आठ से कटी हैं, इसमें सात से। तो दो संख्याएं ऐसी हैं जो नहीं कट रही, कौन सी? अट्ठावन और छियासी। किस ऑप्शन में है अट्ठावन छियासी? अट्ठावन छियासी सी ऑप्शन में है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर होगी दोस्तों बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये प्रश्न बहुत ही लाजवाब है। लाजवाब का मतलब एकदम सुपर क्वेश्चन, सुपर। देखिए यहाँ पर क्या है, मिसिंग नंबर देखेंगे, ये रहा मिसिंग नंबर, एक है, पाँच है, तेरह, उनतीस, इकसठ, एक सौ पच्चीस, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक, एक से पहुँच रहे हैं आप पाँच पर, एक से पहुँच रहे हैं पाँच पर। अगर मैं कहूँ कि एक का मल्टीप्लाई आप दो से कर दो तो कितना हो जाएगा, एक का मल्टीप्लाई दो से करेंगे दो, और पाँच पर पहुँचने के लिए उसमें तीन जोड़ देंगे तो पाँच हो जाएगा। एक का मल्टीप्लाई दो में क्या दो, दो में तीन जोड़ेंगे पाँच। अब यहाँ पर बढ़ेंगे, मल्टीप्लाई कितने से किया दो से, यहाँ भी मल्टीप्लाई हम दो से कर देंगे तो पाँच दूने का दस, यहाँ तीन जोड़ा था यहाँ भी तीन जोड़ दो तो पाँच दूने का दस, दस में तीन जोड़ेंगे तेरह, ठीक है। मल्टीप्लाई दो हो रहा है तो यहाँ भी मैं मल्टीप्लाई दो करूँगा, तेरह दूने का छब्बीस और तीन जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा उनतीस हो जाएगा, ये उनतीस ही तो दे रखा है, क्लियर। तो एक का मल्टीप्लाई दो में हुआ प्लस तीन, पाँच का मल्टीप्लाई दो में प्लस तीन, तेरह का मल्टीप्लाई दो में प्लस तीन, मतलब सभी संख्याओं का मल्टीप्लाई दो से हो रहा है और उसमें तीन प्लस हो रहा है, ठीक है। तो उनतीस का मल्टीप्लाई हम कितने से करेंगे, दो से करेंगे। उनतीस का क्या करेंगे मल्टीप्लाई दो, उनतीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे अट्ठावन, अट्ठावन में क्या करेंगे तीन जोड़ देंगे तो इकसठ हो जाएगा, ठीक है। अब इकसठ में भी क्या करेंगे मल्टीप्लाई दो, तो इकसठ का मल्टीप्लाई हम दो से करेंगे कितना हो जाएगा एक सौ बाईस, और एक सौ बाईस में हम तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक है। अब एक सौ पच्चीस का भी क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई दो करेंगे, एक सौ पच्चीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ पचास, और दो सौ पचास में हम क्या करेंगे तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ तिरपन।
तो क्वेश्चन मार्क की जगह आ जाएगा आपका दो सौ तिरपन। ये आपका आंसर हो गया। दो सौ तिरपन दे रखा है डी ऑप्शन में। मैंने पहले ही बोला था एकदम सुपर क्वेश्चन है, सुपर अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। इस तरह के प्रश्न परीक्षाओं में बहुत बारी पूछे गए हैं। सभी तरह के प्रश्न आपको आने चाहिए, ये बात आप याद रखिएगा। आपने एक महीना तैयारी कर ली तो ज़रूरी नहीं है कि जो एक महीने तैयारी की है उसी में से प्रश्न फंसेंगे, ऐसा नहीं है। तैयारी करते रहिए, एक एक क्वेश्चन बचा हुआ उसे तैयार कीजिए, एक भी क्वेश्चन ना बच पाए। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका, इस प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो मिसिंग नंबर कहां पर दे रखा है? नीचे, सबसे नीचे मिसिंग नंबर है। देखिए दोस्तों इस प्रश्न में क्या हो रहा है, सबसे ऊपर एक ही संख्या है सिर्फ दस, और बाकी के नीचे आएंगे तो दोनों तरफ संख्या है, लेकिन ऊपर एक संख्या है। और ऊपर एक संख्या से क्या करना है आपको, यहाँ पर मिसिंग नंबर वाली संख्या फाइंड करनी है। देखिए कैसे फाइंड होगी। दस से आप हो रहे हैं तेरह, दस से तेरह हुए तीन प्लस किया, फिर तेरह में तीन प्लस किया सोलह, सोलह में तीन प्लस किया उन्नीस, उन्नीस में तीन प्लस किया बाईस। सीरीज समझ में आ रही है दोस्तों? दस में तीन जोड़ेंगे तेरह, तेरह में तीन जोड़ेंगे सोलह, सोलह में तीन जोड़ेंगे उन्नीस, उन्नीस में तीन जोड़ेंगे बाईस। ठीक है, ये वाली समझ में आ गई। अब इधर चलिए, दस में से दो घटाएंगे तो आठ, आठ में से दो घटा रहे हैं छः, छः में से दो घटा रहे हैं चार, चार में से दो घटाएंगे तो दो आ जाएगा। क्लियर? इस तरीके से जब हमने सीरीज चलाई थी तो प्लस तीन हो रहा था, और इस तरीके से जब चलाई तो माइनस दो हो रहा है। तो माइनस दो आ रहा है तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, और सी ऑप्शन हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर। क्लियर दोस्तों, बात सबकी समझ में आ गया प्रश्न। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों इस प्रश्न में आप देखेंगे थ्री इंटू थ्री का सिमेट्री है और यहाँ पर दे रखा है क्वेश्चन मार्क। अब देखिए क्वेश्चन की अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अच्छे का मतलब ये है इसका जो लॉजिक है वो अच्छा है। देखिए कैसे, दो तीन पाँच, अगर देखिए जब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, तो मैंने क्या बताया, या तो प्रश्न को आप क्वेश्चन मार्क की तरफ ऐसे सॉल्व करेंगे या फिर ऐसे सॉल्व करेंगे। इतनी तो समझ में आ गई बात। अब चाहे तो आप ऐसे सॉल्व कर लीजिए, चाहे प्रश्न को आप ऐसे सॉल्व कर लीजिए, आंसर आना चाहिए। लेकिन इस प्रश्न में अगर आप संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, एकदम बिल्कुल ध्यान से, ये लॉजिक और ये वाला लॉजिक छोड़ करके, और एक बात ये छोड़ करके कि देखिए इस तरफ देखेंगे तो बड़ी संख्या है सत्रह, इस तरफ देखेंगे बड़ी संख्या है उन्नीस, तो इस तरफ भी बड़ी संख्या आएगी। इस चीज़ को हम करते हैं, लेकिन इस प्रश्न में इस चीज़ को छोड़ करके ध्यान संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो हमें संख्याएं दिखाई देंगी कैसी, प्राइम नंबर। ये मैं कहना चाहता हूं कैसी संख्या दिखाएंगी, प्राइम नंबर संख्या।
क्लियर होगी दोस्तों बात। प्राइम नंबर संख्या दिखाई देंगी। तो प्राइम नंबर संख्या की मैं बात करूं तो सबसे छोटी प्राइम दो, ठीक है, सबसे छोटी प्राइम दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद आती है पाँच, पाँच के बाद सात, सात के बाद ग्यारह प्राइम, ग्यारह के बाद तेरह, ठीक है, तेरह के बाद सत्रह, सत्रह के बाद उन्नीस, उन्नीस के बाद में प्राइम नंबर संख्या कौन सी आती है, तेईस आती है प्राइम नंबर संख्या। हिंदी में कहते हैं अभाज्य संख्या। क्लियर दोस्तों, हिंदी में क्या कहते हैं, अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या मतलब जो संख्या या तो स्वयं से कटे या फिर एक से कटे और किसी भी संख्या से ना कटे, वो आपके प्राइम नंबर होती हैं अभाज्य संख्या। तो क्वेश्चन मार्क की जगह दोस्तों क्या आएगा आपका, तेईस आएगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर होगी दोस्तों बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए बीच में चार है, यहाँ पर दस, यहाँ पर छः, तो मिसिंग नंबर बीच में तो है नहीं, कहाँ दिया गया है, कॉर्नर पर। अब देखिए जब बीच में संख्या है तो हम क्या करेंगे, बीच वाली संख्या को फाइंड करके देखते हैं। देखिए कैसे, एक तीन चार, जो बाहर वाली संख्या है उन्हीं से बीच वाली संख्या मिलेगी। तो मैं सभी को जोड़ूं, एक और तीन चार, चार और चार कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर आठ, लेकिन हमको तो चाहिए चार। अगर मैं इस आठ में दो से डिवाइड दे दूं तो कितना मिलेगा, चार मिलेगा। बात आ गई समझ में। वही यहाँ पर करूँ, बाहर वाली संख्या को जोड़ूं, सात और सात चौदह, चौदह में छः जोड़ूंगा कितना, बीस। दो से इसमें भी डिवाइड दे दूँ कितनी बार जाएगा, दस बार, तो ये दस मिल गया, ठीक है। अब देखिए तीन, तीन और पाँच आठ, ठीक है आठ। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह कितना रहा होगा, यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह कितना रहा होगा कि हमारा डिवाइड करने के बाद छः आ जाए। तो हमारा डिवाइड करने के बाद कौन सी संख्या आती है, आधी संख्या आती है, ठीक है, आधा हो जाता है। दो से हमने आठ को डिवाइड किया आधा हो गया चार, दो से बीस को डिवाइड किया बीस का आधा हो गया दस। उसी तरीके से छः का हम डबल कर देंगे कितना, बारह। क्लियर, छः का डबल कर देंगे कितना, बारह, ठीक है, तभी तो दो से डिवाइड करने पर ये बीच वाली संख्या छः आएगी। तो देखिए ये तीन हो गया और ये पाँच कितना हो गया, आठ। तो बारह के लिए हमें कितना जोड़ना है, आप कहेंगे सर चार। तो क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी, चार आएगी। चार दे रखा आपके बी ऑप्शन में, बी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर दोस्तों, सबकी समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों यहाँ पर इस प्रश्न में तीन सर्कल हैं और एक सर्कल में तीन हिस्से दिए गए हैं, तीन खाने दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ मिसिंग नंबर है, जब नीचे मिसिंग नंबर है तो यहाँ बारह कैसे आया, यहाँ अठारह कैसे आया, उसी तरीके से यहाँ क्वेश्चन मार्क आएगा। तो देखिए यहाँ पर अठारह कैसे आया, तीन और सात से आएगा। तो मैं क्या करूँ, तीन का सात से अठारह पे पहुँचाएंगे तो कैसे पहुँचेंगे, तीन और सात का क्या करूँ, मल्टीप्लाई, सात और तीन का मल्टीप्लाई करूँगा कितना हो जाएगा, सात तरीक का इक्कीस। तो इक्कीस में से मैं क्या करूँ कि अठारह आ जाए, अगर मैं इक्कीस में से तीन माइनस कर दूंगा तो क्या आ जाएगा, अठारह आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों का मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर भी दोनों का कर दें, ठीक है। आठ दूने का कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा।
ठीक है दोस्तों, अब मैं जब बारह लाने के लिए क्या माइनस करना पड़ेगा, चार माइनस करना पड़ेगा। सोलह में से चार माइनस करूंगा तो बारह आएगा। यहाँ तीन माइनस किया है दोस्तों, यहाँ चार किया है, मतलब प्लस हो रहा है हर बार माइनस। यहाँ तीन किया माइनस, यहाँ चार किया तो यहाँ पर पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर भी वही कीजिए, ऊपर वाली संख्याओं को मल्टीप्लाई, नौ मल्टीप्लाई थ्री कितना हो जाएगा, नौ त्रिक का सत्ताईस। यहाँ तीन माइनस किया, यहाँ चार किया तो यहाँ कितना कर देंगे, पाँच कर देंगे। ठीक है, तो सत्ताईस में से अगर पाँच घटा देंगे तो कितना बचेगा, बाईस। ये आपका आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन में दे रखा बाईस, तो ये आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर है। तो मैं उम्मीद करता हूँ सभी को प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।